कलेक्टिट पैसर में कुरोना पॉस्टिव क्रमचारी मिलने पर पैसर को 48 घंटों के लिए सील कर दिया गया है जिसके संबंद में A.D.M.C.T. राकेश कुमा सिर्वास्तों ने बताये कि कलेक्टिट इस्थित डियम कारियाले में एक रमचारी को रिपोर्ट कोरोना पॉस्टिव आया है जिसको देखते हुए पैसर से संक्रमण को दूर करने के लिए 48 घंटों के लिए सील करके सिनेटाइजेशन का कारिक किया जा रहा है और पैसर आम जनता के लिए बंद है उन्होंने कहा कि बिना और शक्ता के घर से बाहर ना निकले संक्रमण को दूर करने में प्रशासन की मदद करें इस संबन्ध में गुरखपु नियूस से बात करते हुए एडियम सिठी राकिस कुमा से वास्तों ने कहा उन्हांता क्यों हाञा रात कि ब्ल्स काने शक्ता कुमां तुम्स का मुत्वक हाई हेसित जङ engagirie है जाइस जाइस जाहितों अनक्ता वहांता है कि अधिए परिशा में कलेक्टेट एंपलाई पाजिटिफ पाय जाने की वज़े से सेनिटाइजेशन के लिए अड़ाइस घंटे का समय लिया गया है और इसलिए कलेक्टेट परिशार को सेनिटाइज करने के लिए बंग किया गया है जो लोग अनावश्यक घूम रहे हैं उनको टोका भी जा रहा है और लॉक्डवन एरिया में तो इंटर नहीं करने दिया जा रहा है के वल आवश्यक सेवाओं के लोग ही लॉक्डवन एरिया में इंटर कर रहे हैं